Hello everyone, welcome to the online session of Azad High School. आज हम आपके लिए लेके आए हैं वीडियो CLASS 3RD के science सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर थ्री। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चैप्टर नंबर थ्री का नाम है feeding habits of animals. यहाँ पे आपको जो लीड questions दिए हैं इन्हें करने से पहले हम पहले इस चैप्टर को पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Animals do need food like us. Food helps them to grow, work and stay healthy. Different animals have different eating habits. They can be herbivores, carnivores और omnivores. यहाँ लिखा है कि हमारी तरह ही जानवरों को भी खाना चाहिए होता है। ये खाना उन्हें बड़ा होने में, उनको वर्क काम करने में और हेल्दी रहने में हेल्प करता है। लेकिन जानवरों की ये जो खाने की आदतें हैं, इसके अनुसार हम इसको तीन भाग में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स और ओमनिवोर्स। अब हम पहले पढ़ेंगे हर्बीवोर्स कहते किसे हैं। कुछ animals जैसे कि काऊ, गोट, बफेलो, डियर, ये सब प्लांट्स को खाते हैं, यानी कि पेड़ पौधे। तो जो प्लांट ईटिंग animals होते हैं उन्हें हर्बीवोर्स कहा जाता है। उसी प्रकार कुछ animals जैसे कि lion और tiger, ये फ्लैश खाते हैं दूसरे जानवरों का, जैसे मांस जिसे कहते हैं, तो ये फ्लैश ईटिंग animals होते हैं और इनको हम carnivores भी कहते हैं। आगे आते हैं ओमनिवोर्स। ओमनिवोर्स वह तरह के जानवर होते हैं जो प्लांट्स भी खाते हैं और दूसरे जानवरों का मांस भी खाते हैं, तो इस तरह के animals को ओमनिवोर्स कहा जाता है। अब हम करेंगे इसका work corner. Tick the correct answer. Cows and goats are, आएगा इसका आंसर हर्बीवोर्स। सेकंड है which of these is an omnivore, तो इसमें आपका ऑप्शन आएगा बी, यानी कि क्रो। अगर हम राइट हैंड साइड देखें तो यहाँ पे आपको एक फैक्टॉइड दे रखा है। A python can swallow even a cow. Python एक तरह का सांप है जिसका मुंह और शरीर इतना बड़ा होता है कि वो एक गाय तक को निगल सकता है। यहाँ आपको बताया गया है ये। अब आते हैं how animals ईट। अब वो खाना किस तरीके के खाते हैं, मतलब उनके जो खाने का तरीका है उसको क्या कहा जाता है। अब हर एक जानवर की अलग-अलग तरीके होते हैं और अलग-अलग खाना वो खाते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ग्वानर्स किसे कहते हैं।
Animals like squirrel, rabbit and rat eat grains and nuts. ये जो squirrel यानी कि गिलहरी होते हैं, खरगोश होता है या चूहा होता है, ये ग्रेन्स खाते हैं। ग्रेन्स किसे कहते हैं? जो वीट के दाने हो गए, बाजरा, इन सब के जो दाने होते हैं उनको ग्रेन्स कहा जाता है। या नट्स, नट्स होते हैं यानी कि अखरोट, मूंगफली या आपके बादाम वगैरह, इन सबको नट्स कहा जाता है। उनके जो आगे वाले टीथ होते हैं, आगे के जिसे दो दांत होते हैं, इनके बहुत बड़े-बड़े होते हैं, वो बहुत ही शार्प होते हैं जो उनको कट करने में हेल्प करते हैं। तो इनको क्या कहा जाता है, इनके इस कट करने या खाने के तरीके को कहा जाता है ग्वानिंग। ठीक है, तो इसीलिए इन जानवरों को क्या कहा जाता है, ग्वानर्स। यानी कि ग्वानर्स इनके खाने का तरीका नहीं है, इन तरह के जानवरों को ये नाम दिया गया है। खाने के तरीके को अगर आप बोलेंगे तो वो होता है ग्वानिंग। ठीक है, लेकिन ये जो जानवर हैं लाइक squirrel, rabbit या रैट, इनको ग्वानर कहा जाता है क्योंकि इनके आगे के दांत शार्प होते हैं जो इनको ग्नॉ करने में हेल्प करते हैं। आगे आते हैं जो animals गाय, सॉरी गाय, बफेलो या जो भी प्लांट ईटिंग animals होते हैं वो घास खाते हैं और च्यू करते हैं। च्यू करना मतलब एक तरह से चबाना। अब हर्बीवोर्स जो animals होते हैं जो ग्रेन्स और लीव्स दोनों खाते हैं, उनके जो दांत होते हैं वो फ्लैट यानी कि एकदम सीधे फ्लैट और ब्रॉड बड़े-बड़े होते हैं आगे के दांत, जो उनको पत्ते खाने में हेल्प करते हैं। और उनके जो पीछे के दांत होते हैं जिनको ग्राइंडिंग टीथ कहते हैं, वो उनको च्यू यानी कि चबाने में हेल्प करते हैं। काउज एंड बफेलो सबसे पहले तो अपना खाना लेते हैं, उसको निगल लेते हैं, फिर फिर से उनकी एक पार्ट ऑफ the stomach होता है वो वहाँ से वापस उनके मुंह में आता है, फिर से उसको वो चबाते हैं। तो इसको, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, च्यूइंग the cud. और ये animals को क्या कहा जाता है, Cud-Chewing animals. इस तरह के animals को जो घास खाते हैं। तो इसमें आते हैं आपके examples cow, buffalo, sheep, goat. ठीक है, उनको Cud-Chewing animals कहा जाता है। ये जो प्रोसेस होता है अपना खाना एक बार चबाना, निगलना, फिर फिर से आपके स्टोमक में से वापस उसका माउथ में आना और फिर से चबाना, इस प्रोसेस को कडिंग कहा जाता है। आगे चलते हैं animals that tear and chew flesh. अभी जो मांस खाते हैं, मांस को आ, काटने से या निकालने से पहले उसको एकदम से फाड़ा जाता है। ठीक है, उसमें आपके जो आ, पीछे के दांत जो आपके शार्प टीथ होते हैं साइड पे, वो काम आते हैं। तो ये जो मांस को फाड़ के खाना यानी कि इसको टीयरिंग बोलते हैं। ठीक है, और फिर उसको चबाना, इसमें आपके आते हैं animals लाइक कार्निवोर्स, जैसे कि लॉयंस, tiger, wolves. इनके पास एक अलग तरह के टीथ होते हैं, जैसे आपको यहाँ पे इस डायग्राम में दिखाया गया है कि जो नुकीले दांत हैं, शार्प एंड पॉइंटेड टीथ, ये इनके टीयर करने में यानी कि मांस को फाड़ने में काम आते हैं। और ये जो पीछे के दांत हैं फ्लैट और ब्रॉड टाइप के, ये इसको चबाने यानी कि च्यू करने में काम आते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं ज़्यादातर कार्निवोर्स animals में। अब आते हैं animals that suck the food. अब ये एक लिक्विड के तौर पे उसको जस्ट निगलते हैं, सक कर लेते हैं। ठीक है, इनके पास एक तरह की ट्यूब होती है या अपनी जीभ से, या इनके पास ट्यूब होती है जिससे ये लिक्विड लेके सक कर लेते हैं अपने अंदर। अब जैसे कि animals हैं मस्कीटोज़ या लीच, लीचें जो आपके पता है आपको वो खून चूस लेती हैं और मस्कीटोज़ भी खून चूसते हैं, तो इनकी भी ट्यूब होती है जो दूसरे इंसानों का ब्लड लेती हैं। अब बटरफ्लाई और मधुमक्खियाँ, इनके पास एक ट्यूब होती है जो फूलों से नेक्टर यानी कि शहद कलेक्ट करती हैं। ठीक है, और दूसरे आ जाते हैं आपके डॉग हो गया, cat हो गया, जो वाटर या मिल्क को अपनी टंग से सक करती हैं या लेती हैं, उसको बोलते हैं lapping. ठीक है, जो अपनी टंग से पानी पीना और दूध पीना या जो भी ये प्रोसेस है, इसको lapping कहा जाता है। इसको सकिंग नहीं कहते, इसको lapping कहते हैं। ठीक है, और बाकी जो मस्कीटोज और बटरफ्लाई करते हैं वो क्या करते हैं, सक करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका, यहाँ पे एक फैक्टॉइड आपको दे रखा है, Snakes open their expanding jaws wide to swallow their prey. अब स्नेक्स के पास अपने जो जॉ होते हैं यानी कि अपना मुंह होता है, उसी को वो एकदम ओपन करके खोलते हैं और अपने खाने को निगल लेते हैं, उसको कोई चबाते नहीं है, उसको डायरेक्ट निगल लेते हैं। दूसरा, समुद्र में एक ऑक्टोपस होता है जिसकी आठ आर्म्स होती हैं, यानी कि आठ उसकी बाजुएं होती हैं, जिनको टेंटिकल्स कहा जाता है। यही टेंटिकल्स उनको एक तो स्विम, तैरने में भी हेल्प करते हैं और दूसरा अपने शिकार को पकड़ने में भी हेल्प करते हैं। यहाँ पे प्रे जो पी आर ई वाई है, इसका मतलब होता है शिकार। आगे हम पढ़ेंगे फूड चेन। फूड चेन किसे कहते हैं? फूड चेन होता है कि जो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, जैसे घास, जो डियर है वो घास खाता है और डियर को लॉइन खा लेता है। ये जो है इस चेन को क्या कहते हैं? फूड चेन, जो एक दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं। ठीक है, तो जो प्लांट और animals होते हैं वो आपस में एक फूड चेन बनाते हैं, जैसे कि आपको इस पिक्चर में भी दिखाया गया है।
आगे हम करेंगे tick the correct answer. Rabbits and rats are, इनको क्या कहा जाता है? नंबर ए ऑप्शन है इसका ग्वानर्स। सेकंड है snakes and frog swallow their food, ये किस तरीके से अपना खाना निकलते हैं? तो होल मतलब पूरा का पूरा, पार्टली मतलब थोड़ा थोड़ा करके, तो इसका आंसर आएगा ए ऑप्शन होल, ये पूरा खाना अपना निगल लेते हैं। थर्ड है आपका which animals takes in liquid food through lapping. Lapping के ज़रिए कौन से एनिमल अपना लिक्विड खाना लेते हैं? तो मैंने आपको बताया था, तो इसका ऑप्शन भी ए है कैट्स एंड डॉग, जो अपनी जीभ के ज़रिए दूध या पानी को पीते हैं, ठीक है, उस प्रोसेस को lapping कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर ख़त्म होता है। यहाँ पे आपको वर्ड्स एड दे रखे हैं, डेफिनेशंस ऑफ सम चीज़ों की दे रखी है यहाँ पे, और यहाँ पे नटशेल में आपको बताया गया है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमने इस चैप्टर में पढ़ी हैं, तो इनको भी अपनी कॉपी पे ज़रूर लिखें।
अब हम करेंगे exercise. Tick the correct option. Grains and nuts are eaten by, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी स्क्वेरल्स। सेकंड है carnivores have sharp pointed, तो इसका आंसर क्या आएगा आपका front teeth, यानी कि सी ऑप्शन। थर्ड है which of these animals can suck the blood from the bodies of the under, uh, sorry, other animals, तो इसका आंसर आएगा आपका ऑप्शन ए लीच। आगे हैं आपके ट्रू और false. Carnivores eat only plants, तो ये है false. A snake swallow its prey whole, तो ये है true. A frog sucks its food, तो ये आएगा आपका फॉल्स। और लास्ट है rabbits and rats gnaw their food, तो इसका है ट्रू। आगे चलते हैं आपके शॉर्ट आंसर टाइप questions में। Why do animal need food, तो इसका आंसर आप लिखेंगे animals need food to grow, work and stay healthy. Second है name the types of animal based on the types of food they eat, तो इसमें आप क्या लिखेंगे, नंबर वन आप पहले स्टार्ट करेंगे types of animals based on the type of food they eat are, number one
Gnawers, cud chewing animals, tear and chew fleshers and suckers. और पांचवा आप लिखेंगे lapping. आगे क्वेश्चन है how does a snake eat its food, तो इसमें आप लिखेंगे a snake open its expanding jaws to swallow its prey.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does a butterfly suck nectar? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, butterfly uses tubes to suck nectar from flowers. आगे चलते हैं आपके लॉन्ग आंसर टाइप questions में। How is chewing the cud different from gnawing? तो आप इसमें लिखेंगे सीधा, the difference is as follows. पहले तो हम gnawing लिखेंगे क्या होता है। Animal like squirrel, rabbit and rat eat grains and nuts. They have sharp front teeth for cutting. They gnaw their food. और cud-Chewing में लिखेंगे आप, animals like cows and buffaloes eat grains and leaves. They use teeth to bite off leaves and grass. They first swallow food, later they bring it back into their mouth and chew it for hours. Other such animals are sheep and goat. आगे चलते हैं next question, what type of teeth do carnivores have? तो इसमें आप लिखेंगे carnivores have special teeth to tear and chew the flesh of other animals. Their front teeth are sharp and pointed and their back teeth are flat and broad. Next है आपका number 3, what is lapping and which animals practice it? तो आप लिखेंगे some animals like cat and dog lap up milk and water with their tongues. This is called lapping. Okay, and इसी में आपके आगे हैं कौन-कौन से एनिमल होते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 4 में, how does a frog catch its prey? मतलब कि फ्रॉग अपना जो खाना है या शिकार है कैसे पकड़ता है। तो इसका आंसर लिखेंगे frogs do not have teeth. जो फ्रॉग होती है उसके टीथ नहीं होते, राइट। तो frogs do not have teeth. Frogs tongue are attached to the front of their mouth. When a frog catches an insect, it throws its sticky tongue out of its mouth and wrap it around its prey. Its tongue then snaps back and throws the food down its throat. Next है आपका fifth question, what is a food chain, describe with the suitable example. तो इसमें लिखेंगे some animals eat plant while some animals eat the flesh of other animals. Plant eating animals depend on plants for their food and flesh eating animals depend on plant eating animals for their food. So directly or indirectly all animals depend on plants for their food. This dependence forms a chain in which the certain alim-, uh, animal eats plant, which in turn is eaten by a flesh-eating animal. This chain of food for another, uh, is called food chain. A food chain is always begin with the plant.
नेक्स्ट है आपका E encircle the odd one out. तो यहाँ पे आपने पहला देखा, इसमें दिया है tiger, वुल्फ, काउ और लॉइन। तो काउ को छोड़ के बाकी सारे क्या आते हैं आपके carnivores, तो आपने काउ को सर्कल करना है। नेक्स्ट है डियर, लॉइन, गोट और शीप। तो लाइन को छोड़ के बाकी सब आपके हर्बीवोर्स हैं, तो इसलिए लाइन को आपने सर्कल करना है। आगे आते हैं बियर, क्रो, ह्यूमन बीइंग और डॉग। तो इसमें डॉग को छोड़ के आपके सारे क्या आते हैं ओमनीवोर्स, तो आपने डॉग को सर्कल करना है। आगे है आपका टास्क। यहाँ पे जो हर्बीवोर्स हैं यानी कि प्लांट ईटिंग animals हैं, उसके आगे आपने एच लिखना है। carnivores जो फ्लैश ईटिंग animals हैं उसके आगे आपने सी लिखना है। और ओमनीवोर्स जो प्लांट और फ्लैश दोनों खाते हैं उनके आगे आपने ओ लिखना है। तो I hope आपको पता चल गया होगा अभी तक कि कौन से हर्बीवोर्स, carnivores और ओमनीवोर्स होते हैं। तो ये टास्क आप खुद करेंगे। आगे है आपका टेस्ट योरसेल्फ। कंप्लीट करना है इस लेटर को और आपको जो वर्ड इसमें भरने हैं वो आपको ऑलरेडी दिए हुए हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें क्या-क्या आएगा। Dear Rohit, how are you doing? I can't wait to tell you about my pet dog Brownie. I bought him home when he was 1 year old. Now he has grown big. Though he loves eating ice cream, we give him dog too. We give him dog's food. He feels very happy when I rub his tummy. He loves chasing squirrels in the park. Sometimes he gets so tired that he starts breathing fast. आगे चलते हैं। सोहन ने इसका लिखा हुआ है, इसके आगे आपने इसके आंसर लिखने हैं। Is brownie a living thing और अ नॉन लिविंग थिंग? तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे? Brownie is a living thing. Second है write two other activities that living things can do. तो इसमें आप लिखेंगे जो दो एक्टिविटी लिविंग थिंग करते हैं तो वो आएंगी वर्क एंड प्ले। अब आगे आपको लीफ का दिया हुआ है, इसमें आपने इसके पार्ट्स ऑफ द लीफ भरने हैं। तो ये जो फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड में है यानी कि आउटलाइन, इसको बोलते हैं ब्लेड। इस तरफ आपका जो पीछे का दिया हुआ है इसका लीफ की डंडी जो है उसको बोलते हैं पैटियोल। जो बीच की इसकी मेन वीन होती है उसको बोलते हैं मिड रिब। और जो बाकी अंदर और सारी ये ब्रांचेस सी दिख रही हैं वेन्स की, इसको बोलते हैं वेन। ठीक है, नेक्स्ट है आपका name the kind of root, types of root है। तो पहली वाली जो रूट है वो, वो होती है टैप रूट और दूसरी वाली रूट को बोलते हैं फिब्रस रूट। नेक्स्ट है give two examples of each, इसमें आपने एग्जाम्पल लिखना है। ग्वानर्स के एग्जाम्पल आएंगे rabbit एंड squirrels.
Lap up milk and water के आएंगे cat and dog. Tear and chew the flesh, इसमें आएंगे lion एंड tiger. और सक द ब्लड में आएगा आपका लीच एंड मस्कीटोस। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे करना है, तो हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट करें या हमें आप व्हाट्सएप करके मैसेज भी कर सकते हैं। हम आपको इसका आंसर ज़रूर बताएंगे। तो keep watching our videos and have a nice day.